दुनिया की पांच अजीबो गरीब गाय जिनको देखकर आपका दिमाग चकरा जाएगा। नंबर एक, माणिक्यम गाय। ये गाय दुनिया की सबसे छोटी गाय है। अगर आप इस गाय को देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये कोई छोटा बकरी का बच्चा है। नॉर्मल गाय की हाइट चार से पांच फीट होती है और वजन करीब 300 किलो होता है। लेकिन ये गाय इतनी छोटी है कि आप इसे देखकर चौंक ही जाएंगे। माणिक्यम गाय की लंबाई एक पॉइंट पिछहत्तर है और इस गाय का वजन 40 किलो है। ये गाय बकरी से भी छोटी होती है। इसी कारण इस गाय को Guinness world on of book में भी दर्ज किया गया है। केरल के अथौल में रहने वाले बालकृष्ण इस गाय को अपने घर पर रखते हैं। ये गाय अपने इलाके में आकर्षण का केंद्र बन चुकी है। इस गाय की लंबाई कम होने की वजह से इस गाय में कोई भी बीमारी नहीं है। लेकिन गांव वालों का कहना है कि इस इलाके में ऐसी अनोखी गाय का होना किसी वरदान से कम नहीं है। नंबर दो, बेल्जियन ब्लू गाय। दोस्तों, आपको सुनकर थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन गाय की यह नस्ल दिखने में किसी बॉडी बिल्डर गाय की तरह दिखती है। इस गाय का शरीर दिखाने में अत्यधिक मजबूत लगता है। हालांकि ये गाय इंसानों की तरह बॉडी बनाने जिम नहीं जाती तथा न ही इस गाय को कुछ खास खाने को दिया जाता है, परंतु इसकी बॉडी ऐसी दिखने में जेनेटिक्स का हाथ है जो इस गाय को हद से ज्यादा खतरनाक बनाती है। ये गाय अपने खतरनाक दिखने वाले शरीर के विपरीत बहुत ही शांत स्वभाव की होती है। नंबर तीन, लेजीज ब्लूग्रास। इस गाय का मालिक कहता है कि जो भी इस गाय को देखा है वो व्यक्ति अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर पाता, क्योंकि इस गाय के सिंग पालतू गाय से दो गुना बड़े हैं। दोस्तों, ये गाय 2014 का सबसे बड़े सिंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड जीत चुकी है। 2014 में इस गाय के सिंग का आकार सत्तानवे सेंटीमीटर नापा गया था। इस बेल के मालिक ने इसका नाम लेजीज ब्लूग्रास रखा है। बेल के मालिक का कहना है कि यह सब जेनेटिक्स का कमाल है, क्योंकि उससे पहले इस बेल के परिवार में इसके पिता और दादा के सिंग भी बहुत लंबे थे, लेकिन इस बहाने उन सबको भी मत दिखाई और बन गया दुनिया का सबसे लंबे सिंग वाला बैल। नंबर चार, निकर्स गाय। दोस्तों, ये गाय दुनिया में सबसे बड़ी गाय है। इस गाय की दुनिया भर में काफी चर्चा रहती है। इसका इतना विशाल शरीर है कि बाकी गायों के बीच इसकी एक अलग ही पहचान है। इस गाय की उम्र सात साल है। ये गाय अमेरिका की होल्स्टीन फ्रीजियन नस्ल की गाय है। इस गाय की हाइट एक सेंटीमीटर और वजन 1400 किलो तक है। इस नस्ल में इतना बड़ा शरीर पहले कभी किसी गाय का नहीं देखा गया। यह गाय एक उजड़ खाने में पैदा हुई थी, लेकिन सबसे विशालकाय होने के कारण काटे जाने से बच गई। नंबर पांच, कैनुलाइज्ड गाय। इन गाय के अंदर वैज्ञानिकों द्वारा एक छेद बनाया गया है, लेकिन यह छेद क्यों बनाया गया है इसका कुछ नहीं पता। यह इसलिए नहीं बनाया गया कि इन गायों में कुछ बीमारियां हैं, बल्कि ऐसा इसलिए किया गया है ताकि वैज्ञानिक इन गायों को स्वस्थ रख सके। स्विट्जरलैंड और हॉलैंड में बनाए गए गायों में इन छेद को कैनुला कहते हैं। वहां के वैज्ञानिक हमें बताते हैं कि इस चीज की मदद से हम गाय के खाए हुए पदार्थ पर नजर रख सकते हैं और रही सही कमी को दूर किया जा सकता है, जिसके कारण गाय अधिक मात्रा में पौष्टिक दूध देती है। इस छेद को इसलिए भी बनाया गया है क्योंकि अगर ये गाय कुछ गलत निगल जाए तो उसे उस छेद द्वारा निकाला जा सकता है।